Start with the best name of Almighty Allah, who is the most merciful and beneficial. Dear students, I am Sir Abdul Raheem, your maths teacher. आज हम नए टॉपिक के साथ हाजिर हुए हैं और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है operationsonsets. यानी कि आज के टॉपिक में हमें पढ़ना है कि operationsonsets यानी कि सेट के ऊपर जो है कौन कौन से ऑपरेशंस होते हैं। तो सबसे पहले मैं टॉपिक लिख देता हूँ कि operationsonsets. Dear students, आप यहाँ पर देखें operationsontwosets। ठीक है students, operationsontwosets. तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि operationsontwosets होता क्या है। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी आप देखें ऑपरेशंस जो होते हैं, यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूँ कि ऑपरेशंस जो है सिर्फ पेशेंट के नहीं होते। ऑपरेशन जो होते हैं वो बहुत सारे सेट के अंदर ऑपरेशंस होते हैं। जैसे आप कहते हैं ना कि यार हम हॉस्पिटल जा रहे हैं तो इस पेशेंट का जो है वो ऑपरेशन होना है, तो इसी हवाले से हमारे जो सेट्स होते हैं तो उन सेट्स के भी ऑपरेशंस होते हैं, लेकिन हमारा जो सेट है वो पेशेंट नहीं है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसी हवाले से आज का हमारा जो टॉपिक है वो थोड़ा सा है जो है वो ऑपरेशंस के हवाले से है। तो इसमें घबराने वाली बिल्कुल भी नहीं है कि यानी कि अब आज पता नहीं कौन सा ऑपरेशन Sir Abdul raheem जो है करने वाले हैं, तो ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है। तो डियर स्टूडेंट्स, ऑपरेशन का मतलब ये होता है कि अगर आपके पास कुछ सेट्स गिवन हैं, अगर दो सेट गिवन हैं या तीन सेट्स आपको गिवन हैं, तो आप उनके ऊपर ऑपरेशंस करके आप उनकी यूनियन फाइंड कर सकते हैं। यानी कि एक ऑपरेशन जो होता है यूनियन ऑफ the set होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो जो यूनियन होता है ये ऑपरेशन कहलाता है। दूसरा ऑपरेशन जो हमारा होता है intersection of two sets और थ्री सेट्स। आपको जितने भी सेट्स निकालने हो आप इजीली फाइंड कर सकेंगे इस वीडियो के देखने के बाद। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैं जो है बेहतर जो है तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि operationsonsets कैसे होते हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले जो ऑपरेशन होता है वो यूनियन ऑफ the set होता है। यानी कि अगर हमारे पास कोई दो सेट्स गिवन है तो उनकी ऑपरेशन यूनियन लगा के हम उनको यूनियन कैसे कर सकते हैं। और दूसरा जो हमारा ऑपरेशन होता है वो intersection का होता है, intersection of two sets होता है। उसके बाद जो है difference of the two sets होता है, ये थर्ड ऑपरेशन होता है। उसके अलावा यूनिवर्सल सेट होते हैं या फिर जो है आपके कॉम्प्लीमेंट हो गए। तो यही सारी चीज़ें आज इंशाल्लाह हम अपनी वीडियो में कवर करेंगे। तो स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं।
डियर स्टूडेंट्स, अभी हमारा पहला जो ऑपरेशन है सेट के ऊपर वो क्या है, यूनियन ऑफ टू सेट्स। सबसे पहले यहाँ पर देखें, यूनियन ऑफ टू सेट्स। अब देखते हैं यूनियन ऑफ टू सेट्स क्या होता है। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको डेफिनेशन बता रहा हूँ, आप थोड़ी सी डेफिनेशन के ऊपर गौर कीजिएगा। The union of the sets, the union of the sets A and B। अब देखिए हम दो सेट्स के ऊपर हम डिस्कस कर रहे हैं कि अगर हमारे पास कोई भी दो सेट गिवन है उनके दरमियान हम यूनियन कैसे फाइंड करें। तो students, the union of the set A and B denoted by A union B। Students denoted by A union B, यानी कि अगर कोई भी हमारे पास दो सेट्स गिवन है, एक ए गिवन है और दूसरा बी गिवन है, तो उसको हम जो जाहिर करते हैं वो ए यूनियन बी से जाहिर करते हैं। The union of the set A and B denoted by A union B is the set contain those element which are contain in A or B or both। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए यहाँ पर अभी मैंने आपको एक डेफिनेशन बताई कि अगर हमारे पास कोई भी दो सेट गिवन है, अब यहाँ पर देखिए हम एक एग्जाम्पल कर लेते हैं जिससे जो है आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। ठीक है students, let suppose A is equal to 1, 2, 3, 4 और B जो है हमारे पास कोई भी दो सेट्स है, इनके अंदर जो है हम ऑपरेशंस जो कर रहे हैं स्टूडेंट्स वो हम कर रहे हैं यूनियन ऑफ टू सेट्स। अब देखते हैं कि दो सेट्स के अंदर यूनियन कैसे फाइंड करते हैं। तो जहाँ पर देखें, अब मैं कहता हूँ कि भाई 1 2 3 4 है और इसमें जो है 3 4 5 और 6 ले लेते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अभी देखें यहाँ पर हमें जो है इन चीज़ों का हमें यूनियन फाइंड करना है, find the union of the two sets. तो union of the two sets कैसे निकलता है, तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखें ए यूनियन बी, ये चीज़ हमने फाइंड करनी है स्टूडेंट्स। उसके बाद जो है A union B is equal to, उसके बाद आप क्या करेंगे, सबसे पहले ए के एलिमेंट्स रखेंगे। हमें पता है कि ए के एलिमेंट्स कौन से हैं, 1 2 3 4, सॉरी 1 2 3 4 तक जो है ए के एलिमेंट्स हैं। उसके बाद हम यूनियन लगाएंगे, यूनियन के बाद हम क्या करेंगे, बी के एलिमेंट्स रखेंगे। तो बी के एलिमेंट्स कौन से हैं, 3 4 5 6 और यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज। उसके बाद dear students A union B is equal to, union के अंदर मैंने आपको अभी आपको डेफिनेशन बताई कि इसमें कौन सी चीज़ें कंटेन करती हैं। कहता है A union B is the set that contain those elements which are contain in A और बी और बोथ।
यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि इन दो sets के दरमियान, यानी कि दोनों sets के अंदर जो भी एलिमेंट्स होंगे डियर स्टूडेंट्स वो हम मिला के रखेंगे, यानी कि जो ए के एलिमेंट्स होंगे वो भी रखेंगे और बी के एलिमेंट्स जो होंगे वो भी रखेंगे। तो यूनियन फाइंड करने का ये तरीक़ेकार होता है कि आप ए के एलिमेंट्स भी रखें और बी के एलिमेंट्स भी रखें, तो उनको हम क्या कहते हैं, यूनियन कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखें किस तरह से हम रखेंगे, 1, 2, 3, 4। देखें ये ए के एलिमेंट्स हैं, या फिर आप क्या करेंगे बी के एलिमेंट्स भी रखेंगे। अब देखें यहाँ पर 3 है, 3 हम पहले रख चुके हैं। और डियर स्टूडेंट्स एक बात जहन में रख लें कि सेट के अंदर कभी भी रिपीटेशन नहीं होती, रिपीटेशन नहीं होती। तो देखें यहाँ पर 3 और 4 हम एक दफ़ा रख चुके हैं, तो अगेन 3 और 4 यहाँ पर हम नहीं रखेंगे। ठीक है students, because the repetition of the numbers are not allowed in the set. ठीक है students, that's why we are not containing this those numbers. तो 3 4 हम नहीं रखेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, 5 और 6 को ऐड कर देंगे। तो यानी कि ये जो हमारा यूनियन का आंसर होगा। स्टूडेंट्स आप जान चुके हैं कि हमारे पास अगर दो sets हों, तीन sets हों, तो उन तीनों सेटों की या दो sets की हम इजीली जो है यूनियन फाइंड कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अभी I hope ये सारी यूनियन का सेटअप जो है आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। डियर स्टूडेंट्स, अभी अगला जो हमारा ऑपरेशन है वो है intersection of two sets. अभी देखते हैं intersection of two sets के अंदर क्या होता है। दूसरा जो हमारा ऑपरेशन है, operations on two sets की हम स्टडी कर रहे हैं। तो हमने पहला जो है वो हम क्लियर कर दिया कि union of the two sets कैसे होता है। अभी दूसरा हम कवर करेंगे intersection of two sets, यानी कि दो sets के दरमियान intersection कैसे मालूम की जाए। तो dear students, the intersection of two sets denoted by A intersection B। जैसे कि हमने पहले कहा कि भाई इसके अंदर जो है ए यूनियन बी शो किया जाता है, डिनोट किया जाता है। अब इसके अंदर क्या होगा, A intersection B, the intersection of two sets denoted by A intersection B। अब यूनियन में हम क्या कर रहे थे डियर स्टूडेंट्स, you लगा रहे थे, और इसमें जो है हम उल्टा यू, यानी कि हम इसको क्या पढ़ते हैं, intersection पढ़ते हैं। intersection of two sets यानी कि A intersection B is the set that contains those elements which are contain in both A and B। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम इस डेफिनेशन के ऊपर थोड़ी नज़र डालते हैं कि यानी कि इस डेफिनेशन का क्या है। जैसे कि हम यूनियन में दोनों sets के एलिमेंट्स को मिला के रख रहे थे, उसके अंदर रिपीटेशन नहीं हो रही थी। तो intersection के अंदर देखते हैं क्या होता है। अभी मैंने आपको डेफिनेशन बताई, the intersection of two sets denoted by A intersection B। सही है स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैंने लिख दिया A intersection B Is the set that contain those element which are contain in both A and B। अब देखते हैं इसका मतलब क्या है। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं कहता हूँ मेरे पास कोई एक सेट है A जिसके मेंबर हैं A, B, C और D। ठीक है स्टूडेंट्स, और मेरे पास एक दूसरा सेट है, क्योंकि हम दो सेट्स के ऊपर ऑपरेशंस कर रहे हैं तो यानी कि इसी हवाले से मैं दो सेट्स यहाँ पर ले रहा हूँ, B is equal to C, D, E और F। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अभी यानी कि intersection मालूम करेंगे, तो यानी कि अब यहाँ पर A intersection B is equal to question mark. Why we are here using the question mark? यहाँ पर जो है क्योंकि हमें ये चीज़ फाइंड करनी है, इसलिए जो चीज़ फाइंड करनी होती है उसके आगे हम क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आगे का मरहला स्टार्ट करते हैं। A intersection B is equal to, अब हम क्या करेंगे, A का जो है एलिमेंट्स रखेंगे। देखें A के एलिमेंट्स क्या हैं, A comma B comma C comma D। ठीक है स्टूडेंट्स, उसके बाद intersection, यूनियन के हम अंदर हम क्या कर रहे थे, यहाँ पर यूनियन लगा रहे थे। अब यहाँ पर intersection है तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, intersection का इस्तेमाल करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, तो अब बताएं बी के एलिमेंट्स कौन कौन से हैं। बी के एलिमेंट्स हैं C, D, E and F। ठीक है स्टूडेंट्स, अभी देखें इसमें हमें क्या करना है, वो एलिमेंट्स लिखने हैं जो कॉमन होंगे। कॉमन का मतलब क्या होगा, अभी अभी मैंने आपको बताया कि those number, यानी कि is the set that contain those elements which are contain in both A and B। अब देखें यहाँ पर जो है, यानी कि अब हमें ये देखना है कि हमारे पास कॉमन एलिमेंट्स कौन से हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए यहाँ पर ए है, यहाँ पर ए नहीं है, तो ये कॉमन नहीं हुआ, तो यानी कि ये हम अपने आंसर में नहीं लिखेंगे। डियर स्टूडेंट, मैं आपको अगेन रिपीट कर दूं ताकि हमें ये चीज़ करने में आसानी हो। यूनियन के अंदर सारे एलिमेंट्स मिला के रख रहे थे, उसमें अंदर रिपीटेशन कोई भी नहीं थी। intersection के अंदर हम क्या कर रहे हैं, intersection के अंदर वो नंबर लिखेंगे जो दोनों में कॉमन होगा। ऐसा एलिमेंट जो दोनों में कॉमन होगा वही हमारा intersection के आंसर में आएगा। अगर कोई नंबर कॉमन नहीं है तो intersection के आंसर में वो हम नहीं लिखेंगे। अब देखिए कैसे ऑपरेशन आए करके देखते हैं। ए का ए यहाँ पर है, यहाँ पर नहीं है, तो ये कॉमन नहीं है। कॉमन का मतलब होता है कि ऐसा नंबर जो दोनों साइडों पे मौजूद हो। अब ए यहाँ पर है, यहाँ पर नहीं है, और बी यहाँ पर है, यहाँ पर भी नहीं है। उसके बाद देखें सी यहाँ पर है, यहाँ पर भी मौजूद है, तो यानी कि सी जो है वो कॉमन है। डी भी मौजूद है यहाँ पर, तो हम डी भी लिख देंगे और सेट को क्लोज कर देंगे। तो ये हमारा intersection का आंसर होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, इसी तरीके से आप तीन सेट्स का भी निकाल सकते हैं। intersection का अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है तो आप आराम से बैठ के दो सेट्स हों, तीन सेट्स हों, आप उनको आराम से जो है इनकी आप intersection कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखें हम फर्स्ट सेट को दूसरे सेट के जो है कंपेयर करते हैं और जो है उसके बाद यहाँ से कंपेयर करवा के एंड कर देते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो intersection का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। डियर स्टूडेंट्स, अभी तीसरा जो हमारा ऑपरेशन है सेट के ऊपर वो है difference of two sets. Number third is difference of two sets. Difference of two sets. अब देखते हैं डिफरेंस के अंदर क्या होता है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं the difference of two sets A and B is denoted by A difference B। देखें इन दोनों को हम डिनोटेड कैसे करते हैं, A difference B, यानी कि कुछ स्टूडेंट्स जो है इनको माइनस भी पढ़ते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर A difference B पढ़ा जाए तो अच्छी बात है, वरना काफ़ी स्टूडेंट्स जो लर्नर्स होते हैं वो परेशान होते हैं कि यार A में से B minus कैसे होगा। तो इस तरह से स्टूडेंट्स अगर आपका concept difference of two sets के ऊपर क्लियर होगा तो आपको जब भी A difference B देखने को मिलेगा तो आप समझ जाएंगे कि यहाँ पर operations on two sets के ऊपर बात हो रही है। ठीक है students, the difference of two sets A and B is denoted by A difference B is the set containing those elements that are in A but not in B। तो डियर स्टूडेंट्स, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि डिफरेंस के अंदर हम क्या करते हैं, अगर हमारे पास कोई भी दो एलिमेंट्स हैं, कुछ सेट ए के एलिमेंट्स हैं और सेट बी के एलिमेंट्स भी हमारे पास मौजूद हैं, तो इन डिफरेंस के अंदर हम क्या करते हैं, वो एलिमेंट्स रखते हैं जो सेट ए में तो मौजूद होते हैं लेकिन सेट बी में मौजूद नहीं होते, यानी कि ऐसे नंबर लिखते हैं जो कॉमन नहीं होते। डियर स्टूडेंट्स, मैं रिपीट कर दूं कि यूनियन के अंदर हम सारे एलिमेंट्स मिला के रख रहे थे, intersection के अंदर वो नंबर रख रहे थे जो कॉमन थे। अब डिफरेंस के अंदर हम वो एलिमेंट्स रखेंगे जो सिर्फ और सिर्फ नॉन कॉमन होंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, जो कॉमन नहीं होंगे। अभी मैंने आप लोगों को एक डेफिनेशन बताई, A difference B is the set containing those elements that are in A but not in B, यानी कि सिर्फ और सिर्फ A में होंगे, B में नहीं होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम इसकी एक स्टेटमेंट लिखते हैं, इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा। A difference B, dear students, अब देखें यहाँ पर A difference B is equal to curly bracket start x such that x belongs to A। ठीक है स्टूडेंट्स, यानी कि x का जो वैल्यू है A से तो बिलोंग्स करेगा and and X does not belongs to B। ठीक है स्टूडेंट्स, I hope आप लोगों को यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि अगर हमारे पास कोई भी दो सेट हैं, एक सेट ए है और दूसरा सेट बी है, तो सेट ए के सारे एलिमेंट कंटेन करेंगे लेकिन सेट बी का कोई एक भी एलिमेंट कंटेन नहीं करेगा। तो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं जिससे हमारा अच्छे तरीके से वो क्लियर हो जाएगा। A is equal to 1, 2, 3 and B is equal to for suppose 2, 3, 4। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अभी देखें डिफरेंस का सिस्टम कैसा होता है। A difference B, अब ये चीज़ हम फाइंड करने जा रहे हैं, question mark, and A difference B is equal to, अब ए के एलिमेंट्स कौन से हैं, 1, 2, 3, डिफरेंस लगाएंगे बीच में, डिफरेंस की निशानी लगा दी। उसके बाद हम बी के एलिमेंट्स रखेंगे 2, 3 और 4। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अभी यहाँ पर देखेंगे आप ए डिफरेंस बी, अभी अभी मैंने कहा कि डिफरेंस के अंदर हम वो एलिमेंट्स रखते हैं जो सिंगल होते हैं, यानी कि कॉमन नहीं होते। अब देखें यहाँ पर 1 है, यहाँ पर 1 नहीं है, तो ये 1 को हम इसमें शामिल कर देंगे। अब यहाँ पर 2 है, यहाँ पर भी 2 है, ये कॉमन हो गया, तो ये intersection की कहानी है, तो इसलिए 2 यहाँ पर हम नहीं लिखेंगे। उसके बाद 3 को देखें, 3 यहाँ पर भी मौजूद है, 3 यहाँ पर भी मौजूद है, तो 3 का सिस्टम भी इस डिफरेंस के अंदर नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ये कॉमन नंबर है। तो हमारा जो आंसर होगा डियर स्टूडेंट्स वो 1 ही होगा, यानी कि डिफरेंस के अंदर यानी कि एक ही एलिमेंट आया और यानी कि वो एलिमेंट आया जो कॉमन नहीं था। ठीक है students, I repeat again, A difference B is the set containing those elements that are in A but not in B is called the difference of the two sets. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। डियर स्टूडेंट्स, अभी अगला जो हमारा ऑपरेशन है सेट्स के ऊपर वो है symmetric difference of two sets. Dear students, आप देख सकते हैं यहाँ पर चौथा जो है वो है हमारा symmetric difference of two sets. ठीक है स्टूडेंट्स, अभी देखते हैं सिमेट्रिक डिफरेंस क्या होता है। डियर स्टूडेंट्स, अभी देखें symmetric difference of two sets. The symmetric difference of two sets A and B is denoted by A symmetric difference B। इस तरह से जो है डियर स्टूडेंट्स, सिमेट्रिक डिफरेंस की जो निशानी होती है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम सिमेट्रिक डिफरेंस कहते हैं। और इसी अगर ये निशानी आपको कहीं पर भी देखने को मिलती है तो आप डायरेक्टली समझ जाएं कि यहाँ पर यानी कि दो सेट्स के दरमियान सिमेट्रिक डिफरेंस की बात की जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो symmetric difference on two sets देखते हैं किस तरह से होता है।
तो सबसे पहले हम इनकी डेफिनेशन के ऊपर थोड़ी नज़र रखते हैं कि यानी कि सिमेट्रिक डिफरेंस एक्चुअल में होता क्या है। तो डियर स्टूडेंट्स, मैंने अभी आपको बताया the symmetric difference of sets A and B denoted by A symmetric difference B is the set containing those elements which are either in A or in B but not in both A and B। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखें यहाँ पर इस यानी कि आपको डेफिनेशन बता दी, आप जो है चाहे तो अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, और जो है अब देखते हैं ये होता क्या है। तो A difference B, dear students देखें A symmetric difference B is equal to, उसके बाद क्या है A union B। ये इसका एक फार्मूला होता है जिसकी वजह से हम समझ जाते हैं कि यानी कि ये एक्चुअल में होता क्या है। आप देखें A intersection B। ठीक है students, I repeat again, the symmetric difference of set A and B denoted by A symmetric difference B, इस तरह से हम उसको डिनोट करते हैं, is the set containing those element which are either in A or in B but not in both A and B, यानी कि दोनों में नहीं होने चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, अभी इसकी डीपली हम समझते हैं। इसके लिए हम एक एग्जाम्पल करेंगे जिसके लिए जो है हमारा एक बेहतरीन रहनुमाई हो जाएगी और हमारा कॉन्सेप्ट मज़ीद क्लियर हो जाएगा। 1 2 3 4 को लेते हैं डियर स्टूडेंट्स, और B है हमारे पास 2 3 4 और 5। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अभी आइए देखते हैं इसका सॉल्यूशन निकालते हैं कैसे होता है। ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी, ये चीज़ हमने फाइंड करनी है, हमेशा की तरह क्वेश्चन मार्क लगाना है, और A symmetric difference B is equal to सबसे पहले वही ए के एलिमेंट्स रखेंगे 1, 2, 3, 4। ठीक है स्टूडेंट्स, उसके बाद हम सिमेट्रिक डिफरेंस की निशानी लगाएंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, बी के एलिमेंट्स रखेंगे। तो बी के एलिमेंट्स जो है हमारे पास 2 3 4 5। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर सिमेट्रिक डिफरेंस के अंदर हम क्या करते हैं, दोनों सेट्स को कंपेयर करते हैं। जबकि डिफरेंस के अंदर हम क्या कर रहे थे, हम देख रहे थे कि यहाँ पर अगर कोई एक एलिमेंट है वहाँ पर नहीं है तो वहाँ यहाँ पर जो है अपने आंसर में वो सिंगल एलिमेंट रख रहे थे। लेकिन अब क्या करेंगे, यहाँ पर देखना है, यहाँ पर 1 है, यहाँ पर 1 नहीं है तो ये 1 रखेंगे, यहाँ पर 2 है, यहाँ पर भी 2 है तो इस 2 को लीव कर दें, 3 को भी लीव कर दें क्योंकि दोनों तरफ मौजूद है, 4 को भी लीव कर दें। उसके बाद देखें बी को, आप देखें बी में 5 मौजूद है जबकि यहाँ पर 5 नहीं है। दोनों सेट्स को हमने क्या करना है, कंपेयर करना है, यानी कि दोनों सेट्स में जो जो सिंगल एलिमेंट्स होंगे वही वही हमने जो है अपने आंसर में पिक करने हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यानी कि यहाँ पर 1 था और यहाँ से देखें 5 है, तो सिमेट्रिक डिफरेंस डियर स्टूडेंट्स किसी भी सेट के अंदर इस तरह से जो है आप इजीली फाइंड कर सकते हैं। अगर इसमें कोई भी किसी भी किस्म की कंफ्यूजन हो तो dear students comment box is open for you, just ask me question. ठीक है स्टूडेंट्स, आपको अच्छे तरीके से इंशाल्लाह मैं गाइड करूंगा। तो इसमें जो है सिमेट्रिक डिफरेंस के अंदर I hope आप लोगों को ये समझ में आ चुका होगा। डियर स्टूडेंट्स, अभी आपने ऑपरेशंस के ऊपर आपका लेक्चर चल रहा है और आप सीख रहे हैं कि सेट्स के ऊपर ऑपरेशंस कैसे होते हैं। अगला ऑपरेशन जो हमारा होता है वो है हमारा यूनिवर्सल सेट। अब देखते हैं कि यूनिवर्सल सेट क्या होता है। Dear students, on number 5 universal set. Students universal set, अब देखते हैं यूनिवर्सल सेट क्या होता है। A set which contains all the sets under the consideration is called a universal set. समझ नहीं आया? कोई बात नहीं है। अभी देखिए यहाँ पर जो है एक सेट का यानी कि यूनिवर्सल सेट एक ह्यूज नंबर्स का कलेक्शन होता है जो कि हम कॉम्प्लीमेंट ऑफ the set यानी कि किसी भी सेट का कॉम्प्लीमेंट अगर हमें निकालना होता है तो उसके लिए ये यूनिवर्सल सेट जो होता है वो हेल्पफुल साबित होता है। तो डियर स्टूडेंट्स, मज़ीद जो है हम इसको कॉम्प्लीमेंट ऑफ the set में पढ़ते हैं। फ़िलहाल के लिए मैं इसको आपकी इसकी डेफिनेशन बता दूं कि यानी कि यूनिवर्सल सेट एक ऐसा सेट होता है जिसके अंदर बहुत सारे नंबर मौजूद होते हैं जिसकी मदद से हम complement of the set easily find कर सकते हैं। I repeat again, the definition of the universal set is a set which contains all the sets under the consideration is called a universal set. तो डियर स्टूडेंट्स, कॉम्प्लीमेंट सेट के अंदर इनका कैसे इस्तेमाल होता है, आइए सीखते हैं कि कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट के अंदर यूनिवर्सल सेट का क्या इस्तेमाल है। Dear students, complement of a set की हम बात कर रहे थे, आइए देखते हैं क्या है। On number 6 complement. Dear students याद रखिएगा complement of a set, complement of a set. अभी देखते हैं कि कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट क्या होता है। Dear students, let U be a universal set. Complement का वजूद तब तक हमें नहीं मिलेगा जब तक हमारे पास यूनिवर्सल सेट मौजूद नहीं होगा। मैंने आपको बताया कि यूनिवर्सल सेट एक ऐसे नंबरों की तादाद होती है, यानी कि एक ऐसे नंबर उसमें मौजूद होते हैं जिनकी मदद से हम कॉम्प्लीमेंट ऑफ the set आराम से मालूम कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर डेफिनेशन के ज़रा ऊपर आप फोकस करें। Let U be a universal set and let A is a proper subset of U Then the complement of a set A is denoted by A power C, यानी कि ए कॉम्प्लीमेंट। इसको इस तरह से आप याद कर सकते हैं या फिर ए कॉम्प्लीमेंट इस तरह से भी आप इनको डिनोट कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स आगे चलते हैं। Is the set यानी कि इसको हम डिनोटेड करते हैं ए पावर सी या ए कॉम्प्लीमेंट, और ए कॉम्प्लीमेंट इस यानी कि ए डैश से भी हम जाहिर करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आगे चलते हैं। A complement is the set containing those element of U which are not in A known as the complement of a set। आइए मज़ीद समझते हैं, घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यानी कि कॉम्प्लीमेंट का जो फार्मूला होता है, और मान लीजिए कि यहाँ पर जो है वो U, ये हमारा यूनिवर्सल सेट है, इसके अंदर जो है मैंने क्या कहा कि बहुत सारे नंबर्स मौजूद होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यानी कि हमने यूनिवर्सल का एक सेट बनाया है। उसके बाद जो है हमारे पास एक ए का सेट मौजूद है 1, 2, 3। डियर स्टूडेंट्स, तो अभी हमसे सवाल किया गया कि भाई आप जो है ए कॉम्प्लीमेंट मालूम करके दिखाएं। अब ए कॉम्प्लीमेंट मालूम करेंगे तो देखें यहाँ पर हमारे पास तो सिर्फ ए मिला हुआ है, हम इसका कॉम्प्लीमेंट कैसे निकालें। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको ए कॉम्प्लीमेंट फाइंड करना है तो A complement is equal to, ये बराबर होता है you difference ए के। ठीक है स्टूडेंट्स, you difference ए के। आइए देखते हैं, निकालते हैं कैसे निकलता है। ए कॉम्प्लीमेंट हमें फाइंड करना है, A complement is equal to question mark, because ये हमने फाइंड करना है। तो A complement is equal to इसका फार्मूला होता है यूनिवर्सल सेट में से डिफरेंस करेंगे ए का, तो देखते हैं जो चीज़ मिलेगी वो ए कॉम्प्लीमेंट का आंसर होगा। A complement is equal to, अब देखें यू के एलिमेंट्स रखेंगे, यू के एलिमेंट्स है डियर स्टूडेंट्स 1 2 3 4 5 6 7। उसके बाद देखें यहाँ पर डिफरेंस लगाएंगे, उसके बाद देखें ए के एलिमेंट्स यहाँ पर पिक करेंगे 1, 2, 3। अब वही डिफरेंस का तरीक़ेकार आप पढ़ चुके हैं अभी अभी कि यानी कि डिफरेंस के अंदर हम क्या करते हैं, यानी A complement is equal to वो एलिमेंट्स रखेंगे जो सिंगल होंगे। 1 यहाँ पर है, यहाँ पर भी मौजूद है तो ये डबल है, मतलब कॉमन भी है, ये नहीं रखेंगे। यहाँ पर 2 है, यहाँ पर भी 2 है, ये भी नहीं रखेंगे। यहाँ पर 3 है, यहाँ पर भी 3 है, इसको भी छोड़ दें। ठीक है स्टूडेंट, 3 के बाद देखें 4 यहाँ पर है, वहाँ पर नहीं है। 4 5 6 7 जो है वहाँ पर नहीं है, तो हम क्या करेंगे 4 5 6 7। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखें हमारा कॉम्प्लीमेंट का ये आंसर मिल गया। अब स्टूडेंट ज़रा सोचें, अगर हमारे पास यूनिवर्सल सेट नहीं होता, यानी कि हम इसके बिना फिर कुछ भी नहीं कर सकते थे, कॉम्प्लीमेंट को हम कैसे फाइंड करते हैं। तो इसलिए यूनिवर्सल सेट के बारे में मैंने आपको कहा कि कॉम्प्लीमेंट के अंदर समझते हैं, तो आप समझ लीजिए a set which contains all the set under the consideration is called a universal set। इसको हम इसलिए जो है अंडर the consideration कहते हैं, यानी कि ये हमारा जो कॉम्प्लीमेंट सेट के लिए एक हेल्पफुल साबित होता है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास हमारी यहाँ तक मुकम्मल होती है। I hope आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ चुका होगा। In the end of this video, आखिर में डियर स्टूडेंट्स आपसे एक छोटी सी गुजारिश होती है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो इसी हिसाब से अपने दोस्तों से भी शेयर करें और जो है घर में अपने बच्चों को भी दिखाएं या आप जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर करें। ठीक है स्टूडेंट्स, तब तक अगली वीडियो में मिलते हैं इंशाल्लाह कुछ नए टॉपिक्स के साथ। अगर आपको भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो या कोई चीज़ आपको समझ में ना आ रही हो तो आप मुझे कमेंट में मैसेज कर सकते हैं। और डियर स्टूडेंट्स, एक मैं आपसे स्पेशली रिक्वेस्ट करूंगा, मुझे कमेंट बॉक्स में ये लाजमी बताएं कि मेरे लेक्चर्स आपको कैसे लग रहे हैं, या फिर इसमें और मज़ीद चेंजिंग करनी है या फिर और आसान तरीके से पढ़ाना है, तो वो भी आप मुझे सजेस्ट करें। तो इंशाल्लाह मैं उस पर वर्क करके बेहतर से बेहतर तरीके से आसान mathematics जो है आप लोगों तक पहुंचाऊंगा। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।